नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रोफेसर भावना और आज हम DFRAC में चर्चा करने वाले हैं infodemic के बारे में। आप सोच रहे होंगे कि पैंडेमिक के बारे में तो सुना था और इनफैक्ट इस वक्त हम लोग Covid19 पैंडेमिक से स्ट्रगल भी कर रहे हैं, लेकिन ये infodemic किस बला का नाम है? क्या ये भी Covid19 पैंडेमिक की तरह ही बहुत घातक है? और अगर हाँ, तो इससे कैसे बचा जा सकता है? क्या इस Covid19 पैंडेमिक की ही तरह वैक्सीनेशन, सैनिटाइजेशन, मास्क या फिर सोशल डिस्टेंसिंग के जरिए हम इससे बच सकते हैं? और अगर नहीं तो फिर इसका और उपाय क्या है? तो आइए इन सारे सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं आज की इस चर्चा में। तो अगर मैं infodemic की बात करूं तो infodemic दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, इंफॉर्मेशन एंड एपिडेमिक। इंफॉर्मेशन यानी सूचना और एपिडेमिक यानी महामारी, यानी सूचना की महामारी। अब आप सोच रहे होंगे कि सूचनाएं तो हमें सजग बनाती हैं, जागरूक करती हैं, हमारे आसपास क्या हो रहा है हमें इसके बारे में बताती हैं, तो सूचना महामारी कैसे हो सकती है? बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप, लेकिन अगर वही सूचना गलत हो, वही सूचना भ्रामक हो, वही सूचना कोई अफवाह हो, तो वो आपको फायदा पहुंचाने के बजाय नुकसान पहुंचा सकती है और वो नुकसान इतना बड़ा हो सकता है कि उससे किसी की जान तक जा सकती है। जब Covid19 आया था तो उससे संबंधित एक अमेरिकन जर्नल है, उसमें ये बात निकल के आई रिसर्च में कि 2020 के शुरुआती तीन महीनों में Covid19 से संबंधित फेक न्यूज़ की वजह से दुनिया के अलग-अलग देशों में लगभग 800 लोगों की जानें गई हैं, उन अफवाह भ्रामक खबरों की वजह से। तो हुई ना ये भ्रामक खबरें, ये अफवाहें बहुत ही खतरनाक, बिल्कुल इस Covid19 पैंडेमिक की तरह। यहाँ तक कि जो WHO के डायरेक्टर जनरल हैं टेड्रोस एडनॉम गैब्रिएसस, उन्होंने कहा कि इस वक्त हम ना केवल इस Covid19 नामक एपिडेमिक से लड़ रहे हैं, बल्कि हमारी लड़ाई इस infodemic नामक एपिडेमिक से भी चल रही है। तो अगर हमें इस infodemic से जीतना है तो उसके लिए हमें सजग होना होगा, जागरूक होना होगा, मीडिया लिटरेट होना होगा और हमेशा अपनी आंखें, अपने कान खुले रखने होंगे। हमें हमेशा किसी भी जो सोर्सेस से हमारे पास इंफॉर्मेशन आ रही है उस पर आंख मूंद कर विश्वास नहीं करना है, जब तक कि हम उसे क्रॉस वेरीफाई ना कर लें, जब तक हमें ये ना पता चल जाए कि जो खबर हम तक आ रही है वो किसी ट्रस्टवर्दी सोर्स से है, तब तक हमें उस खबर पर विश्वास नहीं करना है और ना ही उसे दूसरों के साथ शेयर करना है। सोशल मीडिया से आने वाली हर खबर सही हो ऐसा नहीं है। वो कोई अफवाह हो सकती है, वो कोई प्रोपेगेंडा हो सकता है, किसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के तहत आप तक उस सूचना को पहुंचाया जा सकता है, वजह कुछ भी हो सकती है। तो अगर हमें इस infodemic से लड़ना है तो हमें मीडिया लिटरेट होना होगा, हमें सजग होना होगा, सतर्क होना होगा, जागरूक होना होगा। जल्द हाजिर होती हूँ एक और नए विषय के साथ DFRAC में। तब तक के लिए धन्यवाद।